बागवट जी जिस फल को या जिस वुशदी को सबसे ज़ादा बढ़ाई करते हैं वो मैंने बताया त्रिफला चून है बागवट जी का ये कहना है कि प्रथवी पर अगर कोई अमृत चीज है अमृत तत्तो है तो वो ये त्रिफला है त्रिफला में तीन फल है, आवला है, बहेडा है, हरडे है लेकिन जो महत्तु की बात आपको समझने की है वो ये कि हर बहेडा, आवला इसको हमेशा एक, दो, तीन के अनुपात में ही उप्योग करें बागबटे जी ने त्रिफला उप्योग करने के लिए बोला है लेकिन उसके साथ उन्होंने एक महत्तु की बात जोड़ी है कि इसको अकेला कभी भी उप्योग ना करें या तो इसमें गुड मिलाएं या तो इसमें शहःद मिलाएं अकेला उप्योग करना हो, तो ज़्यादा दिन ना करें नहीं तो आपको कुछ कमजोरी सी महसूस होगी जादा दिन से मतलब तीन महिने के आगे ना करें तो मैंने जो बताया रात को अगर त्रिफला ले रहे हैं तो या तो आप दूद के साथ ले पानी के साथ त्रिफला लेना माने अकेला त्रिफला लेना ऐसे ही बागवट्ट जी कहते हैं त्रिफला जैसी ही एक वस्तू है त्रिकटू है फिर ऐसे करकर के उन्होंने पूरी 108 की सूची बताई है अब मैं उसको विस्तार में नहीं जाना चाहता क्योंकि थोड़ा समय कम पढ़ रहा है मेरे पास और मुझे आगे की कुछ बाते हैं जो छूटी हुई है वो बतानी है त्रिफला जैसी कुछ वस्तूओं के बारे में मैंने कल कहा था जीरे के बारे में कहा था आपको थोड़ा हीं के बारे में कहा था अजवाईन के बारे में कहा था ऐसे ही अपने घर में एक बहुत अच्छी चीज है जिसके बारे में मैं कल छूट गया बोलना लेकिन बोलना जरूरी है वो है मैथी का दाना बागवटी जी कहते हैं कि अपने रसोई में आवला हरडे बहेडा इन तीनों के बाद कोई अच्छी चीज है तो अजवाईन फिर उसके बाद बोला तो जीरा फिर उसके बाद बोला तो हींग और उसके बाद फिर वो बोलते हैं सबसे अच्छी चीज है मैथी का दाना इस मैथी के दाने के बारे में इसकी जो विशेशता है मैथी की ये वात नाशक है और कफ नाशक है वात और कफ दो बीमारियों को जड़ से खतम करने की शक्ति इस मैथी में है मैथी पित्त को बढ़ाती है वात को कम करेगी कफ को कम करेगी पित्त को बढ़ाएगी इसका मतलब ये हुआ कि मैथी उपयोग अगर आप करते हैं तो बात की बीमारियां खतम हो जाएंगी पूरी तरह से और कफ की बीमारियां खतम हो जाएंगी पूरी तरह से पित्त की बीमारियां बढ़ सकती हैं क्योंकि मैथी पित्त को बढ़ाती है तो जिन लोगों को पित्त की वीमारी पहले से है उनके लिए विन्ती है कि वो मैथी का उपयोग ना करें जिनको पित्त की वीमारी पहले से है वो मैथी का उपयोग ना करें पित्त की वीमारी आप समझते हैं अगर आपकी हैं गुट्टे दुकना को बात की बीमारियां अगर आपकी हैं गुट्टे दुकना कमर दुकना कंदे दुकना जोडों का दर्द उथी का उपयोग जरूर करें जरूर करें अब आप पूछेंगे जी मैथी का उपयोग करने का तरीका तरीका बहुत सरल बताया बागवट जी ने कि रात को एक गिलास गुनगुने पानी में या गरम पानी म एक चम्मच मैथी दाना डाल दे रात भर उसको रखें सुबह उठकर मैथी दाने को चबा चबा के खाएं चबा चबा के खाने का महत तो बहुत है कई लोग मैथी की फंकी लेते हैं पिसा हुआ मैथी होता है ना उसकी फंकी लेते हैं लेकिन फंकी का महत तो इतना नहीं है ज इतना चबा कर खाए हुए मैथी का है क्यों कारण उसका ये है कि जैसे ही मैथी आप चबाते हैं लार बनना बहुत तेजी से शुरू होती है क्योंकि मैंथी का जो स्वाद है ना वो कटुक है कशाय स्वाद है उसका तो उस स्वाद की कोई भी चीज आप चबाएंगे बहुत तेजी से लार बनेगी और वो लार मैंने आपको पहले ही बता दिया है आपके जीवन के लिए बहुती महतुपुन रुप्योगी है इसलिए मैथी दाने को चबा कर खाने का असर बहुत गहरा और बहुत अच्छा होता है तो आप मैथी दाना नियमित रूप से अपने घर में रखें रसोई में रखें उसका उप्योग करें इस मैथी दाने के लिए एक बात वैसे मैंने महसूस की है हमारे जादातर घरों में अचार जितमें भी बनते हैं सब में मैथी होती है जादातर तो आप बागवट्ट जी की बात अगर मानते हैं और सुनते हैं तो जो भी अचार में मैथी है वो अचार नहीं है और शदी है दवा है माने आप कभी भी अपने जीवन में ऐसे अचार खाने से परहेज ना करें जिसमें मैथी है मैथी है तो जरूर खाए वो चाहे आम का अचार हो चाहे कोई भी दूसरा नीवू का हो जो भी अचार आप डालते हैं, अगर मेथी है, तो जरूर उस अचार को आप खा सकते हैं, कुछ अचारों मेथी के अलावा ये भी होती हैं, अजवाइन होती हैं, अगर अजवाइन है तो आप जरूर अचार खा सकते हैं, क्योंकि महत्तु की बात जो आपको मैं समझाना चाह पड़ाता हूँ वो ये कि किसी भी अचार पर, किसी भी फल पर औशधियों का असर फल से जादा होता है, जो विज्ञान की बात है वो ये, कि आपने अचार डाला तो मालो आम का फल था, आम के फल का अचार डाला, अब इस पे मैथी पड़ गई या इस पे पढ़ गया ये, अजवाइन पड़ गई, तो अजवाइन और मैथी दो ऐसी आउशदिया हैं, जो दूसरे के प्रभाव को बहुत कम और अपने प्रभाव को बढ़ा देते हैं। मैथी जाएगी और अचार में पड़ी हुई मैथी का असर पानी की मैथी से कई गुना ज़्यादा हो जाता है। मैंने जो मैथी आपको बताई वो पानी में रात को डाल के सुबह खाना इसका जितना असर है लेकिन अचार में डाली हुई मैथी का असर इससे कई गुना जादा है क्योंकि अचार में ये मैथी पांच-छे महीने साल भर पड़ी रहती मैथी के बारे में बागबटी जी कहते हैं कि तेल में मिलाकर अगर आपने इसको रख लिया तो मात भईए है कि अचार में तो तेल भी है बिना तेल के अचार नहीं है मैथी उसमें डल गई तो आप समझ लीजे कि इसकी शक्ती जो काम करने की है वो बीस गुनी जादा होती है कम से कम बीस गुनी जादा होती है तो इसलिए अचार में पड़ी हुई मैथी जितनी पुरानी होती जाएगी आपको उतनी ही लाबकारी है और ठीक यही बात उन्होंने अजवाइन के लिए लिखी है कि अजवाइन अचार में पड़ गई है तो आप समझ लो कि वो बहुत गुनी बढ़ गई है अब मैं ये दूसरे तरह से सोचता हूँ कि हमारे घर में जो माताएं बहने हैं वो कितनी वेग्यानिक हैं कि अचार के रूप में मैथी को या अजवाइन को इस तरह से डालती हैं वो अंजाने में कितना बड़ा विग्यान का काम कर रही है जानकर करें तो आप सोचो कितना गर्व हो कितना गौर्व हो लेकिन अंजाने में वो कर रही हैं तो ये बात मैं विशेश रूप से आपके ध्यान में लाना चाहता हूँ कि जिस घर की माताएं अचार बनाना जानती है वो बहुत वेग्यानिक है भले उन्होंने अपनी मां से सीखा हो या दादी मां से सीखा हो या नानी मां से सीखा हो अंजाने में आपने एक ऐसी चीज सीख लिए है जो दुनिया के बड़े बड़े डॉक्टर नहीं जानते कोई भी MBBS, MD डॉक्टर से पूछ के देख लीजे उसके बारे में कुछ नहीं जानता और चुकि वो जानता नहीं है तो अंजाने में कह देता अचार मत खाओ जी हाँ, नहीं तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा उसको ये मालूम नहीं है कि मैथी दाने का अचार है अजवाइन का अचार है, जीरे का अचार है तो ये जीरा है, मैथी दाना है, अजवाइन है हींग का अचार एक बनता है तो बागवट्टी जी कहते हैं कि जितने तरह के फलों के अचार हम बनाते हैं उसमें आयरुवेदिक आउशदी अगर पढ़ गई है तो वो फल का असर कम है आउशदी का असर जादा है और आयरुवेदिक आउशदियों को कुछ विशेश कम्बिनेशन में तेल के साथ अगर आप उप्योग कर रहे हैं तो असर सबसे जादा है माने बागवट्ट जी के हिसाब से अचार आप जरूर खाएं लेकिन इसमें उन्होंने बोला है कि अचार महत्तु की बात है थोड़ा आगे बढ़ते हैं वो हमारे रसोई घर में एक चीज के बारे में बहुत बखान करते हैं माने बहुत बढ़ाई करते हैं वो यह कहते हैं कि जो लोग खाने के बाद पान खाते हैं चूना मिला कर वो जिन्दगी भर वात के रोगी होंगे नहीं जो खाने के बाद पान खाते हैं चूना मिला कर वो जिंदगी भर वात के रोगे होगे नहीं माने चूना वो बोलते हैं सबसे बहतरीन वातनाशक औशदी है मैथी का दाना तो है ही चूना उससे थोड़ा एक डिगरी उपर है मैथी दाने से चूना सबसे अच्छी वातनाशक औशदी है चूने के बारे में बागवट जी का बहुत बहुत रिसर्च है और वो ये कहते हैं कि ये भगवान की दी हुई प्रचंड मात्रा में अद्बुत ऐसी चीज है जो आपके बात के सब रोगों को दूर करेगी माने घुटने दुखते हैं कमर दुखती हैं कंदा दुखता चूना खाई है फिर वो कहते हैं कि इतना ही नहीं शरीर में कैल्शियम जो है ना कैल्शियम ये एक घटक है माइक्रो न्यूट्रेंट इसको कह सकते हैं अंग्रे जी में सुक्ष्म पोशक तत्व है ये केल्शियम के वारे में जो गंभीर बात है आज के विग्यान के हिसाब से जो मैं कहना चाहता हूँ भागवट जी ने तो साड़े तीन हजार साल पहले कह दिया आज का विग्यान उसको प्रूफ कर रहा है केल्शियम की कमी अगर शरीर को है तो आपको बीसियों नहीं पचासियों बीमारियां आएंगे केल्शियम की कमी अगर है शरीर को तो पचासियों बीमारियां आएंगे क्या क्या आ सकता है हर तरह का दर्द आपको होगा हर तरह का मासपेशियों का दर्द, हड्डियों का दर्द, सब तरह का हड्डियों की जितनी विक्रतियां हैं, वो सब केल्शियम की कमी से आएंगे हड्डियों के जितने रोग हैं, वो सब केल्शियम की कमी से आएंगे फिर वो कहते हैं कि रक्त के बहुत सारे रोग केल्शियम की कमी से आते हैं रक्त के रोग, खून की बीमारे फिर वो कहते हैं कि बहुत सारे कफ के रोग केल्शियम की कमी से आते हैं तो केल्शियम कम नहीं होने देना चाहिए जो विज्यान आज का कहता है आधुनिक विज्यान ये कहता है कि कैल्शियम वो माइक्रो न्यूट्रियंट है वो सुक्ष्म पोशक्तत्त्त है जिसके शरीर में रहने पर ही दूसरे सुक्ष्म पोशक्तत्त उपयोगी होते हैं ये 12-15 साल का रिसर्च है एक वाक्य में मैंने खतम कर दिया कैल्शियम की उपस्थिती में ही बाकी सभी सुक्ष्म पोशक तत्तो उपयोगी होते हैं इसका मतलब ये है कि अगर आपको शरीर में विटेमिन C का असर देखना है तो कैल्शियम चाहिए विटेमिन A का असर देखना है तो कैल्शियम चाहिए विटेमिन B का असर देखना है तो कैल्शियम चाहिए अगर विटेमिन D का असर देखना है तो भी कैल्शियम चाहिए विटेमिन K का असर देखना है तो भी कैल्शियम चाहिए प्रोटीन अच्छे से आपके शरीर को काम में आएं तो कैल्शियम चाहिए कार्बो हाइडरेट्स ठीक से आपके शरीर को मदद करें तो कैल्शियम चाहिए फैट्स आपके शरीर में डिजॉल्व होते रहें और जहां जरूरत है वहां लुब्रिकेशन में मदद करते रहें तो कैल्शियम चाहिए माने समझ लीजे कि कैल्शियम अगर नहीं है तो शरीर में सब कुछ बीमारियां आने ही वाली है इसलिए कैल्शियम की उपलब्दता शरीर को होनी ही चाहिए अब इसके बारे में बागवटी जी कहते हैं आदुनिक विज्यान ने अभी प्रूफ किया बागवटी जी पहले ही कह गए कि हमारे शरीर की 40 वर्ष की उम्र तक 40 से 45 वर्ष की उम्र तक जो कुछ भी हम खा रहे हैं इसी मैंसे हमको कैल्शियम मिलता रहता है सबसे ज़्यादा कैल्शियम आप जानते हैं दूद में है दूद फिर दूद के बाद दही दही के बाद मठा मठे के बाद मक्षन मक्षन के बाद घी इन सब में भरपूर कैल्शियम है फिर आपने खाया संतुरा मुसम्मी नारंगी अंगूर द्राक्ष जो भी खटे फल आम वगेरा वगेरा सब में कैल्शियम भरपूर मात्रा में है फिर सबसे ज़्यादा कैल्शियम फलों में माना जाता केले में है केला भरपूर खाना चाहिए क्योंकि कैल्शियम का सबसे बड़ा बंडार है और आसानी से हजम होता है तो ऐसे जो फल है इनका जो कैल्शियम है ये 40-45 साल तक हमें आसानी से मिलता रहता है क्योंकि शरीर की जो बायो कैमिस्ट्री है 40-45 साल तक एकदम दुरुस्त और तंदुरुस्त रहती है जठर अगनी भी तीवर रहती है बाकी सब फंक्शन ठीक है लेकिन जैसे ही 45 की उमर खतम होती है माताओं को ये बात विशेश रूप से कह रहा हूँ बेहनों को माताओं को जैसे ये आपकी 45 की उमर पूरी होती है और आपका मैंसिस साइकल बंद होता है मासिक धर्म आपका बंद होता है उसी سमय आपको केल्शियम हجम होना कम होना शुरु होता है आप कितना भी ये सब चीज़े खाएं, केला भी खाएं, ये भी खाएं लेकिन कैल्शियम उतना पूरती नहीं करता क्योंकि कैल्शियम को शरीर में डाइजेस्ट कराने वाला जो हार्मोन है वो तभी तक आपको है जब तक आपकी मासिक चक्र की शुरुवात है मासिक चक्र बंद होते ही ये हार्मोन कम होता है आप जानते हैं कई हार्मोन कम हो जाते हैं तो कैल्शियम डाइजेस्ट होना बहुत मुश्किल होता है तब आपको जरूरत पढ़ती है कि बाहर से कैल्शियम लें इसलिए सम माता हैं इस बात को ध्यान दें और इसको गांट बांद लें कि 45 की उमर होते ही चूना खाएं क्योंकि अत्रिक्त बाहर से कैल्शियम उसी से मिलेगा चूना जरूर खाएं आप सब के लिए और आपको भी है चूना खाएं क्योंकि आपकी उमर भी 45 की जब पूरी होगी तो ये जो कैल्शियम है वो आपके लिए परियाप्त नहीं है जो फलों से और सबजेों से आ रहा है कुछ अत्रिक्त चाहिए और चूनकि बाकी सब माइक्रो न्यूट्रियंट्स कैल्शियम की उपस्तिती में ही काम आएंगे इसलिए इस पर ध्यान दीजे तो शायद इसलिए इस देश में एक परंपरा विक्सित होई है पान खाने की ये पान खाने की परंपरा बहुत वैज्यानिक है बहुत ही वैज्यानिक जिसने भी शुरू की वो बागवट का पक्का चेला रहा होगा बहुत समझकर उसने ये शुरू की और ये अद्वुत है अद्वुत मैं इसलिए कह रहा हूं कि भारत की सब जातियों में उत्तर से दक्षिन कूरब से पश्चिम ये परमपरा है कहीं भी चले जाओ आप सिक्किम में चले जाओ अरुणाचल में चले जाओ वो भी पान खाते हैं और आप धुर दक्षिन में आ जाओ तो यहां भी है उत्तर में चले जाओ कहीं भी चले तो ये पान खाना भारतिये सब्विता का एक बहुत महतुपूर अंग है जो स्वास्थ से जुड़ा हुआ है बस ध्यान इतना ही रखिए कि पान जो है चूने क ही खाना है पान कभी भी कथे वाला ना खाएं क्योंकि कथा आपके लिए उतना उपयोगी नहीं है कथा स्वाद के लिए आप उपयोग करते हैं चूना और शदी के लिए उपयोग करते हैं ये बात मैं एक बार पहले भी कह चुका हूँ आज फिर से इसलिए कह रहा हूँ क कुछ नए चेहरे मैं देख रहा हूँ कल बहुत सारे नए और आज भी बहुत सारे नए चेहरे आए है अब वो ये जरूरी बात से वंचित रह जाए इसलिए मैंने ये दुबारा से कहा है तो आपके रसोई में मेती दाना हो गया चूना हो गया पान हो गया फिर पान के बाद आपको जीरा, हींग वगरा वगरा अजवाइन ये सब हो गई ऐसी कुल 108 ओशदियां है गरीब से गरीब आदमी की रसोई में ये ओशदियां है इनका भरपूर उप्योग करिए एक ओशदि के बारे में बागवट जी कहते हैं और भी महत्यू की है दालचीनी दालचीनी के बारे में बागवट जी कह रहे हैं कि वायू के जितने भी प्रकोप हैं जैसे दमा, अस्थमा ये वायू की वीमारियां अस्थमा दमा वात की वीमारियां वायू की तो इनको खतम करने में या समाप्त करने में या इन वीमारियों को ठीक करने में बड़ी मदद करता है दाल चीनी और दालचीनी के बारे में बागवट्टी जी कहते हैं कि ये दमा अस्थमा इनको तो खतम करेगा ही बात के सब रोगों को खतम करेगा कफ के रोगों को भी खतम करता है कफ के रोग आप समझते हैं खासी है, सरदी है, जुकाम है मोटापा है, वजन बढ़ना ये सब कफ के रोग है तो इन में भी दमा, जैसी बीमारियों जितना असर है दमा पे उतना ही इस पर भी है कफ की तो दालचीनी का भी उपयोग आप कर सकते हैं आपकी बीमारी के हिसाब से दालचीनी आप सब जानते हैं आसानी से आपको पहचान में भी आती है बस उसका उपयोग करते समय ध्यान रखें कि ये ज़्यादा उपयोग ही है पाउडर के रूप में कई बार मैंने देखा है भोजन बनाते समय हम दालचीनी का पत्ता डाल रेते हैं या उसकी वो जो चाल जैसी है वो उतना उपयोग नहीं आता जितना पाउडर करके वो उपयोग में आता है और दालचीनी के बारे में बागवट्टी जी कहते हैं कि इसको अगर उपयोग कर रहे हैं तो आप गुड के साथ इसको खूब घिसिये रगड ये ऐसे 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 खूब अच्छे से गुड मिले फिर खाईए फिर पीछे से थोड़ा गरम पानी पीजिये अद्बूत परिनाम और अगर आप शहद ले सकते हैं तो शहद के साथ तो इसका मरदन मरदन एक शब दुनों ने इस्तेमाल किया मरदन माने गिसना रगडना तो वो कहते हैं कि खूब रगड करके मरदन करके शहद में ऐसे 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 पांस साथ मिनिट फिर चाटिये और थोड़ा हलका गुनगुना पानी पीजिये तो आपके शरीर के कम से कम तो पचास रोग ये अकेला दालचीनी खतम कर देगा कम से कम पचास कफ के रोग और वात के रोग तो ऐसी बहुत सारी चीज़े हैं अपने रसोई में हैं अभी मैं थोड़ा आगे बढ़ता हूँ रसोई से बाहर निकलता हूँ क्योंकि रसोई में अगर मैं बोलू तो और तीन चार दिन जाएगा आपको और ज़्यादा विस्तार से ये जानना है तो मैंने बार बार कहा है पुस्तके है एक पुस्तक है जो रसोई घर पही केंद्रित है जिसका नाम है स्वदेशी चिकित्सा और एक दूसरी है सौंदरे चिकित्सा मने इसकिन के जितने डिसीज हैं बाहर हैं आप ले जाएए बागवट्ट जी के ही सारे सूत्र हैं बस इतना ही हमने किया है कि भाशा थोड़ी सरल की है और उपियोग आप कर सकें आज के समय में उस हिसाब से उस सूत्र को लिखा है लेकिन जितने सूत्र हैं किताबों में वो सब परिक्षन करके लिखे गए छे-सात साल हमने खूब परिक्षन किया है परिणाम मिले है तब ही उनको लिखा है ताकि किसी को फाइदा तो हम दें अच्छा है नुकसान किसी का ना हो हमारे कहने और करने से मैं थोड़ा आगे बढ़ता हूँ बागवट जी कहते हैं कि भगवान ने प्रकरती ने हमको जो बहुत सारी चमतकारिक चीज़ें उपलब्द कराई है बगवान ने या प्रकरती ने उन में से एक चमतकारी चीज़ वो बोलते हैं गाये हैं बागवट जी कहते हैं कि भगवान ने और प्रकरती ने जितनी चमतकारी चीज़ें हमें उपलब्द कराई हैं उसमें से एक है गाये और गोमूत्र के बारे में वो बहुत बखान करते है बखान शब्द आप समस्ते खूब प्रशंसा करना खूब प्रशंसा करना वो कहते हैं कि ये गाय का मूत्र अदबुत है अदबुत है मतलब वो ये कहते हैं कि वात पूरी तरह से खतम करने की शक्ति इसमें है कफ पूरी तरह से खतम करने की शक्ति इसमें है और पित पित के रोगों को भी खतम करने की शक्ती है कुछ आयुरोवेदिक आउशदियों के साथ वात और कफ को तो ये अकेला ही खतम कर देता है पित्त को खतम करने के लिए इसमें कुछ आउशदियां मिलानी पड़ती है लेकिन वो कहते हैं कि जीवन में तीन तरह के जो जितने रोग हैं वात पित्त कफ इनकी कुल संख्या मैंने आपको सबसे पहले दिन बोली थी 148 रोग हैं लगबग भारत में दुनिया की बात नहीं कर रहा हूं सिर्फ भारत तो भारत में वात पित्त कफ के कुल 148 रोग हैं बागवट्टी जी कहते हैं हर रोग को खतम करने की शक्ती अकेली अगर किसी एक वस्तू में है तो ये गोमूत्र मेथी का दाना वात को कम करेगा कफ को कम करेगा पित्त को खतम नहीं कर सकता पित्त को कई बार बढ़ा देता कई लोगों को ये महसूस होगा मेथी दाना खाएं तो जलन ज़्यादा होती है गैस बनती है मू सूक जाता है तो आप समझ लो पित्त बढ़क गया आपका तो उन लोगों के लिए तकलीफ है लेकिन वो कहते हैं कि ये गोमूत्रे कैसी चीज है जो वात, पित, कफ तीनों को सम में लाने के लिए सबसे ज़्यादा मदद करता है अब ये तो उन्होंने लिख दिया साड़े तीन हजार साल पहले तो जरूर कुछ अब्जर्वेशन किये होंगे हमको इस पर भरोसा कम होता था जब ये बात मैंने पहली बार पढ़ी तो भरोसा कम होता था कि क्या अद्वुत चीज बता रहे हो वात, पित, कफ तीनों को एक साथ सम में ला सकता है थोड़ा सा मामूली हेर फेर करना पड़ेगा पित के रोगियों के लिए बाकी के लिए तो कुछ नहीं करना तो फिर हम लोगों को जब शक हुआ कि शायद ये इतना असरकारी नहीं हो सकता तो गोमूतर पर हम लोगों ने कुछ परिक्षन किये हमारा एक बहुत बड़ा समू है इस देश में तो उसमें बहुत तरह के लोग हैं वैग्यानिक भी है डॉक्टर भी है वगएरा वगएरा तो कुछ वैग्यानिक और डॉक्टरों ने मिलकर का करके देख लो बागबटी जी कह रहे हैं तो हो सकता है जरूर इसमें कुछ गंबीर बात हो करके देख तो जब करके देखना शुरू किया तो पिछले लगबग 5-6 वर्षों में गोमूत्र पर हजारों परिक्षन किये हजारों सबसे पहले तो उसका हमने chemical analysis कराया कि आखिर गोमूत्र है क्या तो सबसे ज़्यादा उसमें पानी है पानी के अलावा क्या है तो पता चला पानी के अलावा उसमें calcium है तो पता चला पानी के अलावा उसमें sulfur है पानी के अलावा उसमें iron है पानी के अलावा उसमें ऐसे जीवन के 18 सुक्ष्म पोशक तत्व है जो शरीर को बहुत ही उप्योगी है पानी तो है इगोमूत्र में आपके भी मूत्र में पानी है लेकिन पानी के अलावा उसमें बहुत कुछ ऐसा है जो आपके मूत्र में नहीं है मनुष्य मूत्र में नहीं है केलशियम है, आइरन है, सिलीकॉन है, बोरॉन है, एफी है, मेगनीज है, मेगनीशियम है ऐसे अठारे सुक्षुम पोशक्तत अब मैं आपको पहले दिन की बात याद करा रहा हूँ ये अठारे सुक्षुम पोशक्तत तो एक साथ अगर किसी चीज में है, तो मिट्टी में है मिट्टी, खेत की मिट्टी में और दूसरी अगर किसी चीज में एक साथ है, तो गाय के मूत्र में दूसरी कोई भी चीज में अगर है तो गाय के मूत्र में पहली चीज जिसमें है मिट्टी और दूसरी कोई चीज तो गोमूत्र तो गोमूत्र का प्रयोग आप जरूर कर सकते हैं ये जो संपूर्ण घटक वाली एक पएपदार्थ है या द्रव्य पदार्थ है इसके बारे में वो कहते हैं कि ये बहुत अच्छा है चमत कारिक है तो हमको लगा के करके देख लो तो इसका पहले हम लोगों ने केमिकल एनलिसिस कराया एक लेबोरेटरी में गाय का मूत्र डिब्बे में भर के दिया शीशी में भरके कि जरा देखो इसमें क्या है तो छे महीने के बाद लगबग आठ महीने के बाद लखनव एक शहर है भारत का जिसका बड़ा नाम है बड़ा जिकर है उत्तर प्रदेश की राजदानी है वहाँ पर एक बहुत बड़ी प्रयोगशाला है उसका नाम भी बता द उता है तो इनके यहां सबसे पहला टेस्टिंग हुआ शीशी में भरा गोमूतर हमने दिया और तीन चार तरह के गोमूतर दिये एक तो वग्यानिकों ने 6-8 महिन लगाया पिर रिपोर्ट आई रिपोर्ट के बाद पता चला कि शरीर की बीमारियों को को खन्म करने के लिए जितने घटक चाहिए वो सब गोमूत्र में है सब के सब सब के सब है अब जैसे मैं आपको नाम लेके कहूँ आपको तवचा का कोई भी रोग हो गया कोई भी रोग हो गया तवचा का तो इसका माने आपके शरीर में एक घटक कम हुआ घटकों की बात अब गाय के मूत्र में भरपूर मात्रा में है सल्फर भरपूर तो हम लोगों ने क्या किया कि यह तवचा रोग वालों को एकठा करके सल्फर चाहिए तो सल्फर हम चाहें तो होमियोपैथी में दे सकते थे उनको सल्फर चाहें तो आयरुवेद में भी दिया जा सकता थ हमने ना होमियोपेथी में दिया ना आयरुवेद में दिया उनको का भई गोमूत्र में सलफर है और आपको सलफर की जरूरत है तो आप पी के देख लो तो उन मेंसे कुछ ने पिया, कुछ ने नहीं पिया, कुछ को लगा कि कैसे पिया है, इसमें बगएरा बगएरा बहुत सारी तकलीफ है, वो एक आदमी तो मुझे कहता था, राजी भाई इतनी बास आती है, कैसे पी सकता हूँ, और वो रोज एक बोतल दारू पी लेता था, गोमूतर पीने में उसको बास आती थी, तो मैं उसको समझाता था, भाईया, दारू की जो बास है, उससे अच्छी तो ये है, लेकिन वो माना नहीं, खेर, जिन लोगों ने पी लिया, हमने देखा, कि सवा महिने से ही उनके तवचा का रंग बदलना, और उनका जो रोग है सुराइसिस ठीक ही नहीं होता, सुराइसिस के बारे में वो कहते हैं कि आदमी मरे तो ठीक होता है, ये भाशा है डॉक्टरों की, तो वो सुराइसिस ठीक हुआ, एक्जीमा तो इतने आसानी से ठीक हुआ, कि बहुत ही आसा, खुजली, खाज, दाद, सब तरह के तवचारो ठीक हुए तो बात समझ में आई कि बागवट्टी जी सही कहते हैं फिर हमने इसका एक्सपरिमेंट गुटने दुखने वालों पे किया गुटने दुखते हैं कमर दुखती कंदा दुखता है और देखा कि रिजल्ट बिल्कुल सही है पंद्रे से 20 दिन में ही असर है फिर हमने इसका प्रयोग कफ वालों पे किया खांसी है, सरदी है, जुकाम है 20-20 साल की खांसी है 25-25 साल की खांसी है अब आप जानते हैं 20-25 साल की खांसी तो दमाई हो जाती है या तो टीवी में बदल जाती है तो उसमें देखा, तो इतना तीवर असर है इसका, कि अगर आप Tuberculosis के किसी भी पेशेंट को सरकार का इलाज करा है आप खुद कर लेंगे एक्सपरिमेंट मैं तो 20 यों बार कर चुका सरकार का इलाज आप जानते हैं एक गोलिया, dots की गोलिया TV के मरीजों को देते हैं और कहते हम free में बांट रहें तो एक आदमी को आप बोलो कि dots खाए और इलाज कराए और दूसरा ऐसा ही आदमी पेरलल ले लो जिसको TV है अस्थमा है दमाज उसको को नहीं तुम सिर्फ गोमूत्र पी हो और कुछ मत करो fresh, गोमूत्र माने fresh जो उता जा तो आप देखेंगे कि वो dots की गोली खाने वाले को चार महिने से छे महिने लगेंगे और ये गोमूत्र पीने वाले को सवा महिने से दो महिना ही लगेगा और ठीक होगा और ये एक बार ठीक हुआ गोमूत्र पी के इसको दुबारा टीवी नहीं आएगे क्योंकि गोमूत्र बीमारी ही ठीक नहीं करता प्रतिरोधक शक्ती इतनी बढ़ा देता है कि वो बीमारी भविश्य में दुबारा ना आए तो समझ में आया कि बाग भुट जी तो कुछ गलत नहीं बोल गए सही फिर हमने और एक एक्सपरिमेंट किये कि जिनको डॉट्स दी जा रही है ऐसे कुछ मरीच एमस में हमने चिन्नित किये ज्यादा एक्सपरिमेंट हमने एमस के डॉक्टरों की मदद से किये तो All India Institute के कुछ मरीच जिनको डॉट्स दी जा रही है नियमित रूक से TV के लिए वो आते हैं उनको शीशी में भर-भर के ये दे दिया और ये नहीं कहा कि ये गोमूत रहे क्योंकि कहो तो खाएं नहीं और पियें नहीं उनको कहा ये बहुत अच्छा सीरफ है आप इसको पीते रहो अब वो आते थे शिकायत करते थे ते कि ये कैसा सीरफ है इसमें कुछ बास सी आती है दूसरे सीरफ तो मीठे मीठे लगते हैं कि बाई ये सीरफ दूसरे तरह का है तो उनको बताएं तो पिए नहीं और हमाराiscover? कि प्रिमेंट हो नहीं तो हमें तो करना था तो उनको भताया गया तो यह हमने देखा कि lots का जो काम करने का है dots मने उसके जो micro nutrients उसके घटक जो शरीर पर काम हो रहे हैं गोमूत्र पीते ही उनके काम करने की शक्ती 20 गुने से 40 गुनी बढ़ गई dots तो काम करी रही है लेकिन गोमूत्र के साथ जब dots दी गई तो वही उनकी बीमारी जो 6 महिने में खतम होने वाली थी वो दो सवा दो महिने में संपूर जड़ से ठीक हो गई फिर जब वो ठीक हो गए तब उनको हमने बताया कि भाईया वो शीशी में भरके जो दिया था वो गोमूत्र था तो तुरंत नाक चड़ गई उनके ठीक हो गए कहते हैं जी आपने तो बहुत अच्छा कर दिया हमको हमारी संभावना नहीं थी कि हम जिन्दा भी बचेंगे लेकिन नाक तब भी चड़ गई तो ये जो नाक चड़ती है हमारी ये अब कम कर दीजे इसको चड़ाना गाए का मूत्र अद्भुत है बहुत ही अद्भुत है इसके हम एक्सपरिमेंट करते करते 48 रोगों तक पहुँचे हैं आज 48 डिसीज हैं 48 रोग हैं वात के कफ के प गोमूत्र का कैंसर पर असर देखो क्या होता है तो गले का कैंसर आहरनली का कैंसर और पेट का इन तीन कैंसरों पर सबसे अच्छे परिणाम है गोमूत्र के तीनों कैंसर पर बाकी जो रक्त का कैंसर है उसमें परिणाम अभी उतने अच्छे नहीं है तो बागवट जी के जो permutation और combinations है मतलब कि गो मूत्र में ये मिलाओ और ये मिलाओ और इतनी मात्रा में मिलाओ और इतनी वो करके देख रहे हैं और वो करके देखने के लिए एक बड़ा hospital बन रहा है इस देश में आप कभी भी वहां जा सकते हैं 11 फरवरी से काम करना शुरू कर देगा वलसाड में बन रहा है वलसाड वलसाड आपने सुना गुजरात में तो वलसाड के कुछ जैन समाज के लोग इकठे हुए उन्होंने दिल दिखाया और दान दे दिया जितना चाहिए था माने hospital बनाने के लिए आप जानते हैं आसान नहीं और cancer hospital के लिए तो थोड़ा मुश्क करेंगे और सिर्फ cancer पर काम करेंगे क्योंकि बाकी काम तो करके देख चुके हैं वो सब में अच्छा है हर बीमारी में काम आ रहा है cancer में करेंगे और हर तरह के cancer में करेंगे गरबाशे के cancer में करेंगे रक्त cancer में करेंगे brain tumor जो cancer में convert होता है उसमें करेंगे और शायद हमें लगता है एक डेड़ साल के बाद मैं दुबारा आपको मिलूँगा तो इस पर बहुत विस्तार से बात करूँगा कि कैंसर में क्या रिजल्ट है तीन तरह के कैंसर के रिजल्ट तो अभी बता सकता हूं गले का आहरनली का और पेट का ये तो बहुत अच्छे से ठीक हो रहा ह लेकिन बाकी कैंसर में भी इसका कोई असर है आपने कैंसर के बारे में जितना कुछ सुना है उसमें से एक बात मैं कहूं कि आधुनिक विज्ञान ये कहता है कि शरीर को कैंसर तभी होता है जब शरीर में एक कैमिकल कम होता है उस कैमिकल का नाम है करक्यूमिन ये आज के व cancer आएगा और खतम होगा और इस chemical की कमी से जो कोशिकाएं होती है वो uncontrolled होती है उनके उपर control नहीं रहता तो ये एक दूसरे के साथ मिलकर एक जूत जैसा बना लेती है वो tumor हो जाता फिर tumor बाद में blast होता है और फिर वो malignant होता है पहले बिनाइन फिर malignant और फिर अंत में कहते ह जी डैथ ही है और कुछ है नहीं उसमें control के बाहर हैं वो सब सारे वैग्यानिक इसमें लगे हुए अब सहयोग की बात देखिए कि जिस करक्यूमिन की बात आज के वैग्यानिक कर रहे हैं वह करक्यूमिन भरपूर मात्रा में गोमूत्र में है भरपूर मात्रा में और कुछ ऐसा संयोग है प्रकरती का वैग्यानिक कह रहे हैं कि यह तत्तु कम होता है तब ही कैंसर होता है अब यहीं तत्तु गाय के मूत्र में हैं तो हजारों साल पहले बागवट की कही हुई बात अब सिद्ध हो जाएगी साल भर में तो सम्मान लेंगे अब तक जितने रिसर्चेज हुए हैं गोमूत्र पर इन पर भारत सरकार के सामने रिपोर्ट्स पेश की गई भारत सरकार की जानते हैं एक काउंसिल है जिसका नामें MCI Medical Council of India इनके पास सब कुछ जाता है सबसे पहले तो वो सब गया तो MCI वालों ने नाक चड़ही बहुत यह क्या आप ले आए गोमूत्र ऐसा बात करते हैं यह क्या ले आए गोमूत्र मने उनको लगता है कि यह तो बेकार की चीज़ है गोमूत्र अब उनका कुतर्क क्या है वो जरा देखो कुतर्क तर्क है तो चलो अच्छा है हम उनसे समबाद कर सकते हैं समझा कुतर्क करते ह यह गोमूत्र इतना ही अच्छा होता तो गाये छोड़ती क्यों इसको शरीर से जब हमारा जगड़ा हुआ ना एमसे आई वालों से आधनिक डॉक्टरों से और उन्होंने ये कुतर करना शुरू किया कि क्या फाल तू बात करते हैं गोमूत्र इसमें कुछ है क्या मैंने का भईया बहुत कुछ है नहीं तो कोई मूर्ख नहीं था जो साड़े तीन हजार साल पहले इसको लिखके चला गया और उसके बाद भी कई लोगों ने कहा वैद्दियों ने कहा कई वैद्दे हैं जो बिना आपको बताए गोमूत्र देते रहते हैं और आपको ठीक करते रहते हैं उनके बहुत सारे काड़े बहुत सारी दवाएं गोमूत्र में बनाते हैं आपको नहीं बताते हैं यह अलग के डॉक्टरों से तो उनका पहला ही कुतर्ग था जी अच्छा होता तो गाय छोड़ती क्यों खुद न रखती उसको तब मुझे मेरी पुरानी एक बात याद आई मेरी दादी मां हमेशा मुझे कहा करती थी वो कभी स्कूल में नहीं गई कॉलेज में नहीं गई लेकिन ग्य जुर्वे का हिस्सा है इसमें कोई कमी नहीं है जो इसकूल नहीं गए कॉलेज नहीं गए बहुत ग्यानी है उनके पास नौलेज बहुत है फंक्शनल नौलेज जिसको हम कहते हैं ऑपरेटिव और फंक्शनल नौलेज उनको जबरजस्त है और वो इतनी ग्यान की बातें गूमता रहता हूं तो रात के ढ़ाई बजे थे अब ट्रेंज से उतर गया सामान थोड़ा जादा था मेरे पास एक ही सामाने किताब है मेरे कपड़े तो दो इतीन है बस किताब है तो उठाए गठर अब कैसे उठाए तो कुली चाहिए भई तो कुडूना शुरू किया तो एक ही कुली दिखाई दिया मैंने का भाई जरा ले चलो बाहर तक उसने का साम थोड़ी देर रुख जाओ मेरा को जगड़ा मेरी पतनी से जगड़ा हो रहा- ratings थोड़ी देर रुख जाओ फिर मैं ले जाओंगा तो मैं खड़ा हो गया दोनों की बात सुनने लगा पती और पत्नी बात कर रहे थे, उसकी पत्नी कहीं गाउं से आही हुई थी, कोई मामला था, मुझे ज़्यादा उनकी भाशा समझ में नहीं आ रही थी, क्योंकि वो जो है न, इस्थानिय भाशा बोलते हैं, और मैं थोड़ा मूर खादमी हूँ, मुझको कम समस्ती, तो मैं सुन कि बात है आपको क्या बता हूँ, तो फिर भी मैंने का बता दो, तो उसने का बात इतनी सी थी, कि मेरी पत्नी कुछ कह रही थी, मैं मान नहीं रहा था, फिर मैंने का क्या हुआ, उसने का अब मैंने मान लिया, मैंने क्यों मान लिया, अब देखो, उसने जो आगे बोला, त जिससे हम गाय बानते हैं बैल बानते हैं वो कहते इस्तरी जो होती है खूंटा होती है और इस खूंटे से पूरा घर बना रहता है यह खूंटा उखड गया तो घर उखड़ जाता है प्पूचा तुम कहा रहते हो तो इसने बता रहता हूं कंकडबाक कोई जगे बता थी वहां रहता हूं ने का ठीक है जोपड़ी में रहता हूं तुमारे मित्र यार को हुण है तो इसने रात को बैठते हैं और यही चर्चाहें करते हैं। मैंने का बड़े ग्यान की बात है यह तो। कोई फिलोसफर इस बात को पाने में दस साल लगाएगा। डबल पीएच्डी करना पढ़ जाएगा। उसको ट्रिपल पीएच्डी और उसको साधर। तो मेरा यह मानना है कि यह बिना पढ़े लिखे लोग बहुत ग्यानी है। यह अंजाने में कई बार ऐसी बातें करते हैं या ग्यान के काम करते हैं। जो जान कर करें तो सबका गोरव और सम्मान इतना ही हो जितना हमारा आपका है। तो बागवट्टी जी ने कह दिया उसके बाद बहुत सारे वैद्यों ने अंजाने में ये किया कि बागवट्टी जी कह गए है इसलिए गो मूत्र में घिसके दो हरडे है ना गो मूत्र में घिसके दो तो ज़्यादा लाब करती है पानी में घिसके दो तो कम लाब करती है ऐ उनका एक ही कुतर्क था कि जी मूत्र इतना अच्छा होता तो गाय क्यों छोड़ती इसको आपका मूत्र अगर इतना अच्छा होता तो आप क्यों छोड़ते इसको फिर बाद में मुझे दादी की बात याद आई कि दादी ये कहती थी कि ये गाय नहीं है माता है माता है माता वो कभी भी हम कहते थे गाय, तो वो कहती थी गाय मत बोलो, गो माता, या तो माता बोलो, नहीं तो गो माता, गाय नहीं बोलने दिया कभी भी उसने, क्योंकि गाय बोलना वो कहती थी, अपमान है उसका, तो गो माता है, अब माता जो होती है, हर जरूरी चीज बच्चे के लि तो माता के बारे में ये कहा जाता है मा की परिभाशा इस देश में है कि हर जरूरी चीज जो उसके बच्चे को चाहिए वो छोड़ती है तो मुझे लगा गाए भी माता है तो ये बहुत जरूरी चीज है शायद हमारे लिए मूत्र तो ये हमारे लिए शायद छोड़ती है हम मूर्ख हैं कि उसको एकठा नहीं करते बेकार जाने देते हैं तो वेग्यानिकों को मैंने का भई हमारे यां तो ये कहा जाता है कि ये गाय नहीं है माता है तो माह कुछ जरूरी चीज हमारे लिए छोड़ती है तो शायद ये जरूरी हो तो उनका अच्छा ठीक है अब आप बिल्कुल सही है ये गो मूत्र हमारे लिए ही गाय छोड़ती है हमारे लिए ही छोड़ती है हमको बीसियों बीमारिया है जो इससे ठीक होती है तो आप अपने जीवन में गाय के प्रती देखने का थोड़ा नजरिया बदल दो अब तक आप गाय को दूद के लिए देखते थ अब मैं आपको दिखाना चाहता हूं मूत्र के लिए देखो दूद्द तो बोनस है मूत्र उसकी जिंदगी के आखरी दिन तक मिलने वाली ओशदी है दूद्ध तो थोड़े ही दिन मिलेगा आप जानती है गाय थोड़े दिन दूद्द देती जैसे मां थोड़े दिन हमेशा नहीं दे सकती थोड़े दिन के बाद दूद बंद हो जाता है लेकिन मूत्र जीवन के आखरी दिन तक देती है और उस मूत्र से हमने करके देख लिया वैग्यानिकों ने मान लिया कि 48 बीमारियां तो जड़ से ठीक हो जाती है ये बीमारियां क्या-क्या है फिर से सु आप बोलेंगे इसको लेना कैसे चाहिए बागवत जी ने इसका तरीका ये बताया है कि गोमूत्र लेना हो तो उसका सबसे अच्छा समय है सबेरे का सबेरे का समय बताया है अच्छा है सबेरे गोमूत्र लेना चाहिए कितना लेना चाहिए तो ये मात्रा बागवट जी बोल कर गए कि जो बहुत ज़्यादा बीमार है बहुत बीमार है उनको एक दिन में 100 ग्राम 100 ग्राम नहीं कहा है लेकिन जो मात्रा दी है वो ग्राम के बराबर है और 100 ग्राम बोल रहा हूं ताकि समझ में आए नहीं तो उनकी मात्रा बोल दी तो समझ में नहीं आएगे लेकिन वो लगबग 100 ग्राम तो जो बहुत बीमार हैं उनको 100 ग्राम 100 मिली लीटर 100 मिली लीटर माने एक कप जो चाय का है ना उसमें 1500 ml चाय आती है 150 मिली लेटर तो उसका पाव कप मान लो ये बीमार बहुत बीमार बहुत बीमार लोगों के लिए और वो कहते हैं कि इसको आदा आदा करके लो तो और अच्छा है तो आदा एक बार ले लिया आदा दूसरी बार ले लिया और जिस समय लेए पेट खाली रहे तो नाश्टे के पहले अब पेट खाली दोसमें रहता है दिन में एक तो सुबह सुबह और दूसरा जब भोजन के बाद आप चार घंटे निकल जाए ना तो पेट लगबख खाली हो जाता है तो शाम को ले सकते हैं बीमार लोगों और जो बीमार कम हैं या स्वस्थ हैं निरोगी हैं और लेना चाहते हैं उनको एक ही बार तो पचास मिली लीटर की मातरा उन्होंने बताई उसके लिए स्वस्थ कम बीमार पचास मिली लीटर पचास मिली लीटर माने एक कप का तेहाई हिस्सा वन थर्ड तो ये आप ले सकते हैं अब जिस गाय का मूतर आप ले रहे हैं उसके बारे में एक छोटी जानकारी उन्होंने जोड़ी उसमें वो ये कहते हैं सूत्र में कि गाय जो मूतर पीने लायक मने औशदी के रूप में देती है वो गाय को पैदल चलना बहुत आ नहीं बंधी रहे उसके मूतर के बारे में बागबटी जी कहते हैं कि वो उपयोगी नहीं है उपयोगी नहीं अब हमने क्या देखा कि यह जरसी गाय है ना जरसी होलिस्टियन फ्रीजियन यह बंधी हुई गाय है आप इसको छोड़ भी दो तो जाती नहीं बद्द से जलती है उसके मूह से तो यह बंधी हुई गाय है बागबटी जी कहते हैं बंधी हुई गाय का मूतर अच्छा नहीं है तो हमने जरसी का निकाल के देखा वो सच में अच्छा नहीं जरसी गाय के मूतर में तीन ही घटक है और देशी गाय के मूतर में अठारे घटक है जो क तो पूछता था अपने आप से करोड और कोटी का यह करते होता है प्रकार अपसे जो अर्थ प्रकार वाला है 33 प्रकार के देवता 33 करोड नहीं क्योंकि जिस समय बागवटी जी ने लिखा था उस समय हिंदुस्तान की आबादी 20 करोड से कम रही हो गई तो 33 करोड देवता कैसे हो सकते हैं जब कुल मनुश्यों की संक्या इतनी कम है तो शायद वो प्रकार वाला है और आजकल बहुत लोग खिली उड़ाते हैं न हिंदु धरम की ये ईसाई लोग और मुसल्मान लोग जो खिली उड़ाते हैं वो इसी पर आ जाते हैं क्या बात कर से गाय का एक चित्र निकला हुआ देखा तो देवताओं का बना हुआ था कि गाय के शरीर में कौन कहां है जैसे गाय के मूत्र में धनवंतरी देवता हैं गाय के गोबर में लक्षमी जी का निवास है एक संस्कृत सूत्र है गोमय वसति लक्षमी गाय के गोबर में लक्ष से इतने रोग ठीक हो रहे हैं और धन्वंतरी तो आरोग्य के लिए ही उत्पन हुए थे तो मूत्र में धन्वंतरी तो है पक्का गोबर में लक्ष्मी है क्या तो हम लोग 6-7 साल से यह प्रयोग कर रहे हैं और अब जाके हम यह कह सकते हैं कि सच में महालक्ष्मी है गोबर मे या खेतों में यूरिया डियेपी बन करा दिया भारत में हमारा जो अभयान है ना हिंदुस्वराज अभयान आजदी बचावा अंदुलन इसके करीब करीब कारिकरता पूरे देश में 18-20,000 ऐसे हैं जो गोबर से ही खेती करते हैं यूरिया का एक दाना नहीं डालते हैं डिय करता था तो यूरिया डियेपी से एक एकड़ में 2,5 कॉंटल अब गोबर डालके करता है तो 7 कॉंटल का पास पहले हमारा एक कारिकरता गेहूं करता था तो यूरिया डियेपी से एक एकड़ में 12 कॉंटल गेहूं अब गोबर से गेहूं करता है तो 24-25 कॉंटल गेहूं उ दुरॉब से बाजरे में किया मक्ये में किया तो इतना अद्बुत परिणाम है कि यूरिया डियन पी का गन्ण करो लाइता जादा से जादा आठ फित वंचा होता है गोबर से गन्दा करो तो 14 प्राश्वी बजार में भाव 70 रुपई किलो है और आप 15 रुपई किलो खरीदने में परिशान है क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में लोग कहते हैं कि जी गोबर का गन्ना और उसका रस और गुड मिलता नहीं किसी देश में भारत में ही संभव है क्योंकि देशी गाए ही भारत में और किसी के पास देशी गाए है नहीं तो गोबर में लक्षमी है क्योंकि आप उत्पादन बढ़ाएंगे बाजार में बेचेंगे लक्षमी आएगी तो गोमय वसति लक्षमी गो मूत्रे धन्वंतरी सूत्र कुछ ऐसा है कि मूत्र में धन्वंतरी गोबर में लक जो है वो यह कि गाय के गोबर से निकली हुई गैस से गाड़ी चला सकता मök गाड़ी माने टाटा सूमो टाटा Indica टाटा सियरा टाटा की वो safari यह सब चलती sert बहुत आराम से चलते गोबर ना उसको सिलिंडर में भरो और सिलिंडर गाड़ी मैं लगा दो तो बिना इंजन बदले और कोई तकलिफ किये वो ही गाड़ी दोड़ती है दिल्ली में आयाइटी है कभी भी आप वहाँ चले जाएए आयाइटी केंपस की सब गाड़ियां गोबर गैस से ही चलती है और इस आधार पर सुप्रीम कोट में एक केस का अभी फैसला हुआ है हमारे देश क अधालत अब तक ये कहती थी कि गाए दूद न थे तो बेकारे काट दो अब सुप्रीम कोट ने अपना फैसला बदल दिया वो कहते हैं ये दूद नहीं दे तो भी उतनी ही उपयोगी है क्योंकि गोबर दे रही है और मूत्र दे रहे है कोट ने अपना जज्जमेंट बद गोबर है तो हम क्या करने वाले हैं गोबर गैस प्लांट छोटे छोटे हर जग है गैस निकालो और सिलिंडर में भरो कमप्रशर की मदद से आप जानते हैं कोई भी गैस सिलिंडर में भरी जा सकती है तो कमप्रशर की मदद से गैस सिलिंडर में भरो और सिलिंडर खुद भी इस्तेमाल करो दूसरों को भी दो ये LPG का चक्कर खतम करो क्योंकि LPG आयातित है माने इंपोर्टेड है दूसरे देश के सामने हम भिकारी बनके खड़े हैं जी दे दो इरान से मांग रहे हैं इराक से मांग रहे हैं इरान आँखे दिखा रहा हैं नहीं देते देंगे तो इस कीमत पे देंगे गरज है तो ले लो नहीं तो मत लो तो हमारी सरकार भीगी बिल्ली बनी हुई उनके सामने रिरी आती है गिगी आती है ये चक्कर अभी खतम करना हमको तो डीजल पेट्रोली खतम करना इस देश में जरूरत ही नहीं डीजल पेट्रोली जब तक गाय जीवित है उसका गोबर है गोबर से गैस है गैस से सब स्वाद आपके LPG की रोटी के स्वाद से कई गुना अच्छा है करके देख लीजा तो हमारी भविश्य की योजना है कि हम इस अभियान में आगे ये करने जा रहे हैं गाओं गाओं के कारिकरताओं को प्रसिक्षन देके कैसे गोबर गैस बनाई जाए कैसे प्लांट लगा जाए कैसे उसको निकाला जाए गैस को कैसे सिलिंडर में भरा जाए जिस दिन ये काम बड़े पैमाने पर चल पड़ा हिंदुस्तान को डीजल पेट्रोल एक बूंद खर्च करने की जरूरत नहीं गाए से ही देश चलेगा तो समझ में आएगा कि इसमें महालक्षमी है गा गाय का गोबर एक दिन में 10 किलो अभी 17 करोड गाय है तो एक दिन का उनका गोबर है 170 करोड किलो लेकिन सारे देश के डीजल की खरचा और पेट्रोल का खरचा और लपीजी का खरचा यह पूरा अगर हम कवर करना चाहें तो गाय चाहिए 34 करोड हम आदे का तो कर सकते हैं आज जितनी गाय है 34 करोड अब ये 34 करोड गाय कहां से आएगी ये तभी आएगी जब कटना बंद हो आप अगर इसका संद्रक्षन करें गाय का कटना इसका बंद करा दें तो गाय की संख्या अपने आप 34 करोड हो जाएगी क्योंकि भारत की जो गाय है देशी गाय वो 20 साल जीवित रहती है और 20 साल में कम से कम 17 बार माँ बन सकती है वो भारत की गाय है और ये जो जरसी है ना इसकी उमर ही नहीं है ये जादा से जादा 8 से 9 साल जीवित रहती है और 8 से 9 साल में 5-6 बारी मा बनती है और भारत की जो देशी गाय है इसके बारे में बागवट कहते हैं कि इससे जैसी कोई दूसरी चीज बगवान ने नहीं बनाई बागवट जी कहते हैं कि इसके जैसी दूसरी चीज कोई ब बैल बनता है ये जरसी वाला नहीं बनता क्योंकि देशी गाये के शरीर पर कंधा है तो कंधा चाहिए न बच्छडे को बैल बनने के लिए तो वो तबी संभव है इसलिए देशी गाये का संरक्षण करना बहुत जुरूरी है आप बोलेगे जी संरक्षण कैसे हो बागवट जी कहते हैं कि भारत को भगवान की सबसे अच्छी देन है वो ये गाए है जिसको हम देशी गाए कहते हैं इसकी हमेशा सेवा करो तो ये संरक्षित हो शायद इसलिए हमारे बुजगरों ने का गाए की सेवा करो तो मोक्ष मिलेगा 33 प्रकार के देवता खुश रहेंगे और मैंने करके देखा ये देशी गाए आप घर में रखो उसकी सेवा करो सबेरे सबेरे सोके उठो बस गाए को देखो कुछ मत करो बैठ जाओ देखो उसको सामे और आपके शरीर में इतनी खुशी और आनंद पैदा होगा उसका चेहरा देखने मातर से करके देख लो इसको मैं अभी एक एक्सपरिमेंट कर रहा हूँ डिप्रेशन के कुछ मरीजों को मैंने एकठा किया है एक गोशाला में डिप्रेशन के मरीजों को एकठा किया है कोई दवा नहीं देते हो कहते हैं जी गाए के सामने बैठो बस और देखो उ परिचान सकते हैं भारत में एक गाय है किलारी गाय कहते हैं उसको किलारी गाय एकदम गुलाबी आँख है सुर्ख गुलाबी आँख है उसकी आँखें देख लिया आपने तो डिप्रेशन और अवसाद आपका खतम हो जाए इतना आनंद मिलता है गाय को देखने से तो गाय देखने मातर से अगर आनंद की प्राप्टि हो रही है, तो ये उसकी सबसे बड़ी विशेष्चता है, मूत्र से तो बीमारिया ठीक हुई रही है, गोबर से तो बहुत कुछ हुई रहा है, अपने देश में उसकी आखे देखने मात्र से खुशी पैदा होती है और उसी गाय के साथ एक भैस को देख लो बरबर में एक गाय खड़ी कर लो एक भैस का चहरा देख लो आप तो ना हो तो डिप्रेशन हो जाएगा भैस का चहरा देखते ही मन में जो पैदा होता है न वो vomiting sensation जैसा और गाय का चहरा देखते ही खुशी तब मुझे ये सब बातें समझ में आई कि हमारे पूरवज पुरखे गाय के लिए कितने प्रेमी और कितना उसको बचाने के लिए लगे रहे और आप जानते हैं कि इस हिंदुस्तान की आजादी की लड़ाई गाय सो शुरू हुई जो 1857 में मंगल पांडे ने गाय की चर्वी के कारतूस की बात सुनी नहीं होती तो गोली मारी नहीं होती तो क्रांती शुरू नहीं होती और महात्मा गांदी जो इस आजादी के आंदूलन के सबसे बड़े नेता थे वो ये कहते थे मेरा शरीर काट दो गाय को मत काटो और एक जगे तो गांदी जी ने अंग्रेजों को कड़क भाशा में कहा कि तुम भारत को गुलाम रखना चाहते हो रखो गाय काटना बंद कर दो मैं आंदूलन वापस ले लूगा वो कहते हैं गाय बच गई तो आजादी तो आई जाएगे एक बार गांदी जी को एक अंग्रेज पत्रकार ने पूछा कि आपको आजादी और गाय दोनों में से क्या चाहिए तो कहते हैं गाय बचा दो आजादी तो आई जाएगे गांधी जी जैसे आदमी को इतना लगता था और गाये के बारे में इतनी सारी अच्छी बाते कहते हुए एक खराब बात कह दूँ कि यही गाये सबसे ज़्यादा कट रही है और आप जिस राज्य में रहते हैं वहाँ सबसे ज़्यादा कट रही है आप चाहें तो सबके नाम-पते मैं दे सकता हूँ, इसी तमिलन, केरल में उससे भी बड़े कतल खाने हैं, जहां एक दिन में 17-18,000 गाय कट जाती है, तो जो गाय इतनी उपयोगी है, वो कट रही है, इसको कटना बंद कराना ही पड़ेगा, अगर हिंदुस्तान को डीजल प गोबर गैस का सिलिंडर, मने गोबर गैस का सिलिंडर उतना ही बड़ा, जो LPG का है, आप अगर गोबर गैस का खरीदो, तो सरसट रुपई में मिलेगा, 67, आप एक लीटर पेट्रोल में कितनी काड़ी चलाते हैं, एक लीटर पेट्रोल में 20 किलो मीटर, है ना, नहीं नही से अच्छी गाड़ी, एक लीटर पेट्रोल में अच्छी से 20 किलो मीटर, एक किलो गोबर गैस में वही गाड़ी 33 किलो मीटर चलती है, एक किलो गोबर गैस में वही गाड़ी 33 किलो मीटर, और आप जब खर्चा निकालते हैं ना, गाड़ी चलाने का पर किलो मीटर खर्च एक रुपए पंद्रे पैसे आता है तो सस्ता भी पड़ेगा हमारे यहां आसानी से उपलब्द है क्योंकि गाहें उपलब्द है और पूरे देश को डीजल पेट्रोल का साल का खर्चा अभी दो लाक सी हजार करोड का हो चुका है सरकार इसी से सबसे ज़्यादा परिशान है यह पूरा खर्चा बच सकेगा और दो लाक सी हजार करोड में तो 34 करोड गाये आराम से पाल सकेगे तो गाये बचाने का काम करना है वो इसलिए कि बागबट जी बोल कर गए है कि यह सबसे सुन्दर वस्तू या चीज या प्राण और मैं ऐसा मानता हूं कि थोड़ा इसको संशोधन कर सकते हैं प्राणी नहीं प्राण है यह देश का और हम यह कहते ना जानवर जानवर नहीं जान है इस देशे भारत को अगर भारत की जान है तो ये गाय है भारत की प्राण है तो ये गाय है ये है तो हम है कई बार मैंने लोगों को ये कहते सुनाए हम गाय पालते हैं उनको हाद जोड़कर कहता हूँ कि आप गाय नहीं पालते, गाय आपको पालती है ये एहंकार मत करिए अपने मन में कि हम गाय पालते है आपके मन में विनम्रता आनी चाहिए कि गाय हमें पालती है आप क्या पालेंगे जी? वो तो भगवान की है आपकी हैसियत में उसको पालने की वो तो भगवान की कोई क्रपा हो गई आपके ऊपर जो आपको दे दी उसने तो ये क्रपा आप सब पर हो तो इसके लिए कुछ प्रयास करें आप बुलेंगे जी क्या करें सबसे पहला प्रयास कि गाय का कतल रुके गाय کا कतल रुखने में आप केंगे जी हम क्या कर सकते हैं आप बहुत बड़ा काम कर सकते हैं वो ये कि आप अपने जीवन में एक संकल्प ले लो कि जी दूद पीएंगे तो गाय का ही पीएंगे मुझे बाबु जी तीन-चार दिन से एक जानकारी दे रहे हैं एक राधाकृष्ण बजाज जी उनके हाँ आया करते थे राधाकृष्ण बजाज का नाम शायद आपने सुना हो बहुत बड़े गांदिवादी नेता रहे बिनोवा जी के साथ रहे और आजदी के आंदोलन से इस देश को समालने और समारने में खाता जी दूद पिऊंगा तो गाय काई तो ये बाबुजी बताते हैं कि इनके घर आते थे तो गाय काई दूद पीते थे अब मैं सोचता हूं कि राधाकृष्ण बजाज जैसा संकल्फ सब ले लें कि जी दूद पिएंगे तो गाय काई पिएंगे पिएंगे नहीं भैस का पिएंगे नहीं डेरी का गाई का ही पिएंगे तो आप जितने लोग यहां बैठे हैं अगर आप नहीं यह संकल्प ले लिया कि रोज गाई का ही दूद्ध पिएंगे तो इसी चिन नहीं में गाई पालने की लाइन लग जाएगी आप देखना क्योंकि मैं बार बार कह रहा हूं आज का मार्केट कंज्यूमर मारकेट है आज की दुनिया में, खरीदने वाले का मारकेट है, बेचने वाले का कुछ नहीं है जो डिमांड खड़ी करे तो सप्लाई आती है तो आप सोचलो जी गाए कई दूद पिएंगे तो गाए के दूद की सप्लाई आएगी कैसे आएगी कुछ लोग गाय खरीदेंगे कुछ गाय पालन करेंगे कुछ गोशालाईं खुलेंगी कुछ दूट डेरियां बनेंगी फिर आप बोलेंगे जी देशी गाय मिलेगी मिलेगी क्योंकि सत्रे करोड अभी है पूरी नहीं कट गई है सत्रे करोड अभी है तो मिल ज झाएगी और जितनी अच्छी गाए चाहिए उतनी अच्छी मिल जाएगी आप कहेंगे जी देशी गाए का दूद कम होता है ज्यादा की गाय भी है कम दूद की गाए भगवान ने इस देश में बडा बैलंस बनाया यह बहुत दिन में मेरे समझ में आया कि जो गाय दूद कम देती है उसके बच्छडे मजबूत बैल होते हैं और जिसका दूद जादा है उसके बच्छडे कुछ कमजोर बैल होते हैं तो कम दूद देने वाली गाय बच्छडों के लिए है जादा दूद देने वाली गाय आपके लिए है गाय सबको ध्यान रखती है तो आप ज़्यादा दूद वाली भी गाय ले सकते हैं इस देश में ऐसी गाये हैं आप चलो तो मैं दिखाऊं जो 65 लीटर दूद देती है एक दिन 65 लीटर आपको चाहिए तो एक लाख रुपए की है महंगी नहीं है पांच लाख की गाड़ी खरीद लेते हैं आप दस लाख की गाड़ी खरीद लेते हैं एक लाख की गाय क्या महंगी है और वो गाय अगर आ गई तो आप देखके दंग रह जाएंगे क्योंकि मैंने वो हर्याणा में देखी है पंजाब में देखिए 65 लीटर दूद है एक आदमी निकाल नहीं पाता तीन लगते हैं निकालने हाँ क्योंकि कितना निकालेगा और मैंने देखा हर्याणा में जो लोग रखते हैं ना उनके घर में तीन लोग उसका दूद दूहते हैं और इतनी सीधी इतनी सीधी है वो कि बच्चा भी चाहे तो उसका दूद दूहने बैठ जाए नहीं लात मारती ना सींग मारती है दूद बहुत है खाना भी थोड़ा अच्छा है उसका क्योंकि दूद इतना अच्छा है तो खाना भी अच्छा होगा उसको एक चीज बहुत पसंद है जो आप खिलाएं तो गन इस देश में है जो 65 लीटर दूद देती है और ऐसी भी गाय है जो एक लीटर दूद देती है वो आपके आसपास है लेकिन एक लीटर वाली भी तिरिसकार मत करो क्योंकि वो बच्छडे जो देगी वो बैल बनेंगे अच्छे तो बैल तो चाहिए हमें क्योंकि ट्रेक्टर स द्रश्टी से मत देखो उसके बच्छडे मजबूत बैल हैं जो दूद ज्यादा देती है उसके बच्छडे कुछ कमजोर होते हैं मैंने वो करके देखा कम दूद वाली गाये का बच्छडा बैल बनता है न तो तीन टन माने तीन हजार किलो माल आराम से 40 किलो मीटर तक बिना रुके लेके जाता है और जो जादा दूद देने वाली गाये है उसका बच्छडा तीन टन माल लेके जाएगा लेकिन तीन जगे रुकेगा रेस्ट लेगा फिर चलेगा और जो कम दूद वाली गाये का बच्छडा है वो स्पीड बहुत तेज है उसकी दोडने में आप भगवान ने सब कुछ सोस समझ के बना तो आप दूद पीना शुरू करो गाय का तो गाय की डिमांड बढ़े तो फिर यहां गोशाला खुले या पहले से चल रही गोशाला सुधार हो फिर आप बोलेंगे जी रखेंगे कहां चिन्नई के आसपास इतनी जमीने हैं बहुत सार मिलकर मेरा तो ऐसा भावना है कि एक समीति बना लो या तो एक ट्रस्ट बना लो दो चार सो पाँस सो हजार दो हजार गाय रख लो समालना कैसे वो मेरे जैसे लोग आपको बताते रहेंगे और कोई भी गाय का वारिस हो सकता है दस-दस हजार रुपए कठा करो एक-एक गा आने वाला और उसकी साच समाल करने वाले जितने लोग चाहिए कहीं न कहीं से मिल जाएंगे क्योंकि गाए पालन करने के लिए मन में जो भक्ती है ना वो बहुत लोगों में अभी भी बची हुई है ऐसे बिहार में मैंने हजारों लोग देखें जो गाए पालन के लिए कहीं बस आप तो संकल्प कर लो जी कि हम तो करेंगे अब आप मैंसे जो भी लोग दानवीर हैं जो दान देते मैं कहता हूं गाये के लिए निकालो थोड़ा-थोड़ा और गाये के लिए थोड़ा-थोड़ा निकाला तो पूरी व्यवस्था बन जाएगी मैं तो आपको मेरे किसाने वो गाये ही पालते मैं जिस छोटे से गाउं मेरेता हूं उस गाउं के आसपास के 40 गाउं में 56 गाये हैं हर दिन एक सवा-वालाक-ļिटर दूद आता है और जिसको चाहिए वो चला फिर थोड़ा बच जाता है तो उस दूद से बिस्किट बनाते हैं, गाय के दूद का बिस्किट, हमारे यहां का खाल है तो आप सारे बिस्किट भूल जाएंगे, फिर वो बच जाता है तो फिर दही बना लेते हैं, दही का मठा, मठे से मक्षन बना लेते हैं, मक्षन से घी भी मिल जाता तो गी भी मिलता है वहां पर गाय के दूड का मक्हनं भी मिलता है मावा मन खोई पहर उस से पेड़ा बना लेते हैं वगरा वगरा सब हो रहा है और जो किसान ये गाय पाल रहा है उंके पास जमीन जाएं नहीं है जादा आप ध्यान दो इस बात किसी के पास एक एक एकड़ दो एकड़ लेकिन सब लखपती है गाय की ताकत से जमीन जादा नहीं जितनी है वो गाय के घाशचारे के लिए पूर्ती है लेकिन दूद और दूद की दूसरी चीज़ैं जो वो दे रहे हैं कुछ किसानों को तो ये बात इतनी समझ में आई है कि अब उन्होंने दूद देना बंद किया वो कहते हैं जी दूद नहीं देंगे आपको घी चाहिए तो ले लो घी दे देंगे आपको शुद्ध गाय का दूद नहीं देंगे मैंने एक दिन पूछा भा अभी नहीं पढ़ा वो कह रहा है कि जो दूद दे दिया तो मेरे पास तो कुछ बचता नहीं है मैं मठ्ठा तो बचा सकता हूं अगर घी दूँगा आपको मठ्ठा मैं पिऊंगा मेरे बच्चे पिएंगे बचेगा तो गाए पिएगी घी आप ले जाओ तब मुझे समझ में आया कि हमारे देश में कहते थे न दूद बेचा नहीं जाता ऐसा कहते न पुराने लोग दूद बेचना पूट बेचने जैसा है बच्चे को नहीं बेच सकते तो दूद भी नहीं बेच सकते तो वो शायद कहावत इसलिए बनी होगी कि आप अगर दूद बेचते रहोगे तो कुछ बचेगा नहीं तो दूद बेचो मत दूद की बनाओ दही, दही का बनाओ मठा, मठे से निकालो, मक्खन, घी बेचो तो घी बेचो तो भाव भी अच्छा है 180 रुपए किलो तो हमारे यां मिलता है लेकिन वोई घी बंबई जाता है तो 500 रुपए किलो बिक जाता है बैंगलोर चला जाए तो 600 रुपए किलो भाव है जर्मनी चले जाए तो 4000 रुपए किलो तक भाव मिल जाता है वोई घी का 180 से लेके 4000 रुपए किलो तक का रेट है गाए के देशी घी का जर्मनी वहां अमेरिका वगरा वगरा उनको भी चाहिए मिलता नहीं क्योंकि उनके पास देशी गाए नहीं जरसी तो मेरा मानना है गाए का आप थोड़ा पालन उसका संरक्षन संवर्धन शुरू कर दो गोशाला बनाने का काम अगर यहां हो जाए तो खाने का खर्चा उसका बीस हजार रोपय का है तो बीस हजार का खाना खाएगी दो लाग की इंकम है दूद के रूप में दही के रूप में घी के रूप में मक्षन के रूप में मूत्र के रूप में और गोबर के रूप में टोटल इंकम दो लाग की और जो बुड़ी हो गई दूद देना बंद करें तो भी साल की इंकम सवाला की है तो भी खर्चा बोई 20,000 का है तो इंपुट कम है आउटपुट जादा है इसलिए गाय का बिजनिस भी आप करें दूद का गाय से मतलब दूद का दही का मक्खन का घी का गोबर का आप शुरू कर दो मैं आज बो आप सरकार बोलेगी इसी बात को कि गोबर गैस प्लांट लगाओ जगे जगे सिलिंडर में गैस भरो और गाडियां चलाओ डीजल हम ला नहीं सकते पैट्रोल ला नहीं सकते तो इसलिए ये गोमूत्र से शुरू हुई आपके बीच की बात वहां तक पहुंचती है और लगातार बढ़ा सकते हैं यहां पर अपने निरंजन भाई है यह और इनकी पत्नी गाय के सेवा में लगे हुए आपको कभी गोमूत्र की जरूरत हो तो इन से ले लेना अब मैं पांच मिनट में खतम करता हूं कि गोमूत्र से और क्या-क्या कर सकते हैं और क्या-क्या क्लूकोमा ग्लूकोमा एक रोगे ना काला पानी काला रेटिनल डिटेच में प्रोग का जिसक παर निया में कुछ भी इलाजी नहीं रेटिनलग डिटेचमेंड का ऐब यह इंग और सब्सक्रि और उमेर दिख लॉटी में चूटी-मोटी बीमारयां बहुत ऐं लाल होसी चोटी चोटी से लेकर सबसे खराब बीमारी रेटिनल रेटेच्मेंट ये सब गो मूत्र से ठीक होती है क्योर होती है शब्द पे ध्यान देना कंट्रोल नहीं क्योर होती है जड़ से खतम होती है आप बुलेंगे जी क्या करें बस इतना ही करना है कि देशी काय का मूत्र कप के देख लीजे नंबर बदल जाएगा और सवा डेड़ महीने में चश्मा उतर जाए ग्लूकोमा बिना ओपरेशन ठीक होता है चार सवा चार महीने में केटरेक्ट अगर आपको डिजॉल्व करना चे सवा चे महीने में ठीक हो जाता है रेटिनल डिटेश्मेंट को एक साल लगता है लेकिन लगातार गोमूतर डालते रही है एक एक बूंद बस इतना परियाबते आँखों में बच्चों के कान बह रहे हैं कान आप जानते हैं छ सर्दी होती है बार बार जुकाम होता है बागबट जी कहते हैं कि नाक बह रही हो सर्दी बहुत हो जुकाम बहुत हो तो गोमूतर तो नहीं कहा उन्होंने गोगरत कहा गोगरत माने गायका घी एक एक बूंद नाक में डाल दो बच्चों के सर्दी जुकाम ऐसे गायग शोगाँ बहुत गहरी नीद आएगे समया और युद्वा में बूत जाते हूँ गाए का घीक एकखुह नौणाक में डाल लो तीन दिन बाद चौथे दिन से खर्राटे बिल्कुल बंदो जाएंगे, स्मूत एकदम आपकी नीदो जाएंगे, तो गाय के घीका भी उपयोग है, औशदी के रूप में गोम उत्रका, अब आता हूं बाल जड़ते हैं बहुत, बहुत सारी बहने शिकाइत करती हैं, बाल जड़ रहें, तो गाय के दूद का दही बनाओ दही, द छार बार कर सकते हैं और बाल टूटना एक हिए हफ़ते में बंद हो कर में कई बहनों ने तो मुझे बता राजी भई बाइश में टो एक हिए Kilगा अच्छा बविश्य में बाल ना तूटें अच्छे रहें दुरुस्त रहें तंदुरुस्त रहें तो महिने में एक बार या नहीं तो महिने में दो बार गाए के मूत्र से बाल दो लो बहुत अच्छा कंडिशनर है नेचुरल औरगेनिक कंडिशनर है गाई का मूत्र तो जैसे आप कंडिशनर यूज करतें ना उसकी जगे गोमूत्र यूज कैसे करें गाई के मूत्र में थोड़ा पानी मिला दे ना और जैसे कंडिशनर यूज करते हैं वैसे कर लें और आगे बढ़ता हूँ, बच्चों की पसलियां बहुत तकलीफ की स्थिती में हो, बच्चों की, आप कई बार महसूस करते हैं न, उनको बलगम जमा हो गया, कफ जमा हो गया, तो ऐसे बच्चों को एक चमच गोमूत्र पिला दो, एक ही दिन के बाद वो सारा कफ उतर जाएगा, आप आपको पीना है तो आप भी पीलो, आदा कप तक पी सकते हैं, फिर उसके बाद मूत्र पिंड के जितने भी रोग हैं, मूत्र पिंड के रोग आप सब समझते हैं, किड्नी के फेलियर के और किड्नी के तकलीफ के, ये सब में बहुत अच्छी दवा है, गोमूत्र करो गाएगा मुत्र आदा कव किड्नी फेलियर के सब केसे में आप उपयोग कर सकते हैं जैसे पेशाब थोड़ा थोड़ा आता है गो मुत्र पीना शुरू करो खुल के आएगा पेशाब में जलन होती है गो मुत्र पीना शुरू करो जलन बन पेशाब कई बार लाल रंका आ होगा मूत्र के लगबग 22 त रोग संके ले गो मूत्र से ठीक हो तेंद फिर आपको कबजियत बहुत है कबजियत पेट साफ नहीं हो रहा है तीन दिन गो मूत्र पी से दिन से एकदम पेट साफ होगा एकदम पेट साफ हो फिर आपके शरीर में बीसियों रोग हैं वात के कफ के पित्त के आप उसमें उपयोग कर सकते हैं पित्त के रोगों के बारे में बागबट जी की एक बात याद रखना कि गोमूत्र पित्त के रोगी जब भी लें तो वो निवेदन है उनका बाकी बात और कफ वाले तो कुछ भी करें तो बाल में उपियोगी शरीर में गोमूत्र की मालिश करो आप तो आपकी तुचा पर जितने भी सफेद सफेद धब्बे है ना सब चले जाएंगे आँकों के नीचे डार्क सरकल है रोज सुबह ऐसे ऐसे गोमूत्र अद्बुत है अब इस गोमूत्र को ज्यादा आज के समय में लोगों ने उपियोग करने के लिए एक टैक्निक डवलप की है कि प्योर गोमूत्र मिले तो वैसे सबसे अच्छा होता है लेकिन क्या करते हैं आज कल कि गोमूत्र को उबालते हैं तो उसकी अर्क ले सकते हैं नहीं मिले तो लेकिन अर्क जादा नहीं लेना अर्क सुक्ष मात्रा में ही लेने के लिए बागवट्र ने नियम दिया है वो यह कहते हैं कि अगर लेना है तो एक चम्मच परियापत है मूत्र पीना है तो आधा कप परियापत है अर्क लेना है तो एक च गोशाला चलाएं आप भी गोशाला बनाएं तो उसमें भी अर्क बन सकता है और अर्क बाजार में 500 रुपए लीटर बिखता है बड़े-बड़े वैद्धे खरीदने को तैयार है आप खाली गोमूत्र से अर्क ही बनाना शुरू कर दो एक गाय धाई से 3 लीटर मूत्र देत है उससे साबुन बनता है साबुन और इतना अधबुत है वो साबुन कि ठोचकि खत्म करते ने के बाद जो बचता उससे शैंपू भी बदता है Saabun भी बदता है Bereich वरशिंग पाउडर और वो लगा दो तो temperature 5 degree कम कर देता है temperature 5 degree कम कर दे गी का उप्योग करें और हर चीज उप्योग करेगी तो मांग बढ़ेगी मांग बढ़ेगी तो गाय आएगी आप भी गाय रख सकते हैं भारत में बहुत लोगों ने गाय रखी है और कई लोग तो ये सुन सुन कर कार बेचके गाए ले आए स्कूटर बेचके गाए ले आए मोटर साइकल बेचके क्योंकि वो कहते है राजी वाहि आप ही बोलते हो 10 साल के बाद मिलेगा के नहीं डीजल, पेट्रोल बारोसा नहीं फिर ये कार करेगी क्या इस पर है गोमूत्र पर मैंने उसके कुछ सूत्र आपको बताए आप आसे इनका पालन करें अपने जीवन में और सुखी रहें निरोगी बनाए यह जितनी भी बात हैं मैंने कहीं हैं यह किताबों में हैं गोमूत्र चिकित्सा पर विशेश किताब हमने बनाई है उसमें पुस्तक को अपने नाम से छपा ले हमारा नाम निकाल के अपना लिख ले तो मैं कभी मुकद्मा करने नहीं आओंगा क्योंकि मैं मानता हूं यह बात जल्दी से जल्दी ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुँचे तो हमारा लक्ष है गाए बचे और बागवट्टे च करने लग जाएं तो लिमिट टूटेगी ज्यादा लोगों तक पहुचेगा इस पर सीडी भी बनाई है पुस्तक भी है आप चाहें तो ले ले अभी प्रश्न आपके आज समय थोड़ा ज्यादा ले लिया मैंने माफ करिएगा जी प्रश्न एक सवाल यह है कि आपने कहा कि गोमूत्र में सबसे ज़्यादा करक्यूमिन है लेकिन हल्दी में भी करक्यूमिन है हाँ वो कल बात करने वाला हल्दी की बात कल आएगी हल्दी में भी बहुत करक्यूमिन है और एंटी कैंसरस सारी प्रॉपरटी हल्दी में है और दूसरी बात यह है कि जैसे त्रिफला च अच्छा है यह सवाल प्रदीप भाई का बहुत अच्छा है कि इतनी सारी चीज़ें आपके सामने हैं सबेरे क्या-क्या लें तो मैं आपको एक छोटी निवेदन ये विंती के रूप में करना चाहता हूँ कि 30 तारीक को सुबह मैं एक सेशन करना चाहता हूँ आपके साथ इसी भवन में वो यही प्रश्न का उत्तर देने के लिए क्योंकि ग्यान जब बहुत ज़्यादा हो जाता है ना तब हमारे सामने सेलेक्शन की समस्या आती है कि हम क्या-क्या करें अब सबेरे लेने के लिए इतनी चीज हो गई है तो आप दो दिन इंतजार कर लें तीस तारीक का सेशन में इसी के लिए करने वाला हूँ कि जितना आपके पास ग्यान आ गया अब इसमें से सलेक्टिव कैसे हों कौन-कौन सी एक दो तीन चीज़े करें जो आपके लिए प और ये जो सारा बोला है इसका समब भी तीस तारीक को सुबह साथ बजे से नौ बजे के इसी सेशन में मैं करूँगा गाई के बारे में आपने बहुत कुछ बताया अच्छा है गाई का पंचमर्त जो होता है वो इतना सुध होता जिसकी कोई हद नहीं मैंने इसका सद्विप्योग किया है पंचों चीजों को जिसको मिला करके आप लेओ तो जिन्दगी भर की जैसी जैसी बीमारी हो वो आपकी दूर हो जाती है उसके बारे में आप बताते है गाई का दूद गाई का घी गाई का मूत्र थोड़ा गाई के गोबर का रस और य यह पंचामरत इसमें गुड़ की जगए शहद भी मिला सकते हैं क्योंकि दूद में वैसे शहद नहीं मिलाते लेकिन गाई के मूत्र के साथ चलता है घी में शहद नहीं मिलाते लेकिन गाई के मूत्र के साथ चलता तो पंचामरत बनाने की विधी उस तक में है आप ले लो ये पंचामरत का इनका जो रिजल्ट है वो पूरे देश में वैसा ही रिजल्ट है बात पित्त कफ तीनों पर एक साथ काम करता है बहुत गहराई से असर करता अपनॉर्मलिटी इन हर्मोन्स उसका कोश्क्यूर है? हाँ बिलकुल है आप इसके लिए मुझे व्यक्तिकत रूप से मिलेंगे मैं आपको लिख के देता हूँ जरूर जरूर देखिए मेरे पास एक लिखित चिठी आई है बहुत खुशी की बात है चिन्नई में गोशाला है तो बहुत अच्छी बात है बस दुख की बात है कि उसका मेनेजमेंट सही नहीं है ये दुख की बात है तो आप गोशाला वालों से मिलके उसका कुछ मेनेजमेंट सुधार लो और मेरी तरफ से गारंटी दो कि एक भी गाय घाटे का सौधा नहीं है दूद दे या ना दे सेक्रेटरी हैं बहुत अच्छा है जी आप बोलेंगे इनको माइक दे दीजे जरा चेनरी में पिंजरापोल है जहां करीब 2700 गाय है यह सब उड़ी गाय है जो दूद नहीं दे रही है और हम इनका पालन कर रहे है आप जैसे लोग बोलते हैं कि मैनेजमेंट बराबर नहीं ह यह बात नहीं है वोई लोग बोलेंगे या तो उनको दूद नहीं मिल रहा है अगर वहां आके आप पर्सनली आके देखे तो आपको मालूप पड़ेगा कि मैनेज कैसे किया जाता है कहना बहुत मुश्किल है जिसे आप से विंती है कि आप सब लोग वहां का आईए देख आठा रात को नहीं खाना सुबह खाना आप थोड़ा या तो चूना खालो और आज जो बोला है थोड़े दिन या तो गोमूत्र पीलो एलर्जी सब तरह की ठीक चूना खाने के लिए एक ग्राम चूना दही में मिला के या मठे में मिला के चाच में नहीं तो पानी में मिला नहीं दिन में सुबह गुस्सा नहीं आए गाय का घी नाक में डालो गुस्सा नहीं आए गाय का घी नाक में डालके सोना एक दिन में अगर आप मेहनत का काम करते हैं रात को मैं बोल रहा हूं मेहनत का काम करते हैं मजदूरी करते हैं तो आठ गंटे नीथ चाहिए मेहनत करते हैं आठ गंटे हैं और अगर मेहनत नहीं करते हैं सिर्फ बैठने का काम है तो 6.5-7.6 गंटे जहां गोबर गैस, गाय की गोशाला जो होती है न, जहां गोबर है, वहीं पर ये गोबर गैस बनती है, और वहीं से सिलिंडर में भरके हम सबको दे सकते हैं गोमूत्र वैसे ताजा हो 48 मिनिट में पी लेना चाहिए बोतल में भरके 4-5 दिन तक रख सकते काच की बोतल बीपी के लिए सबसे अच्छा मेथी दालों रात को पानी में डालके है हाँ बेनों और भायों महान रिशी बागभट द्वारा रचित अश्टांग हिर्देम पर आधरित सुदेशी चिकिस्सा के व्याख्यानों को आपने सुना राजी भाई ने सुदेशी चिकिस्टा के ऊपर व्याख्यानों में आपको बताया कि किस तरह से हम अपने स्वस्त को अच्छा रख सकते हैं बिना दवा के बिना डॉक्टर के हम अपना इलाज कैसे कर सकते हैं ये आपने उनके व्याख्यानों में सुना आईए अब हम इन व्यक्षानों के आधार पर और बागवट रिशी के द्वारा रचित अश्टांग हिर्द्यम के आधार पर सुदेशी चिकिस्ता के शिवरों में भाग लें और सोदेशी चिकिस्जा के शिवरों में भाग लेकर अपने वात, अपने पित और अपने कफ के बारे में जाने और इन तरीजोशों के आधार पर अपने शरीर को कैसे स्वस्त रख सकते हैं इसके बारे में जाने इन सोदेशी चिकित्सा शिवरों में हम आपको बताएंगे किस तरह से अपने बात को अच्छा रखें, किस तरह से अपने पित्त को अच्छा रखें, किस तरह से अपने कफ को अच्छा रखें, इन तीनों का संतुलन कैसे अच्छा रखा जाए ताकि हमारा सरीश्वस्त रहे हमारे प्रति दिन के भोजन में हमारे परिवार के भोजन में हम किस तरह का खाना बनाएं हम किस तरह का भोजन तयार करें ताकि वो प्रकर्ति के आधार पर हो इन त्रिदोशों के आधार पर हो ताकि हमारे परिवार का स्वास्त अच्छा रहे भाईयों और भेनों आपने सोदेशी चिकिस्सा व्याख्यान सुना, सोदेशी चिकिस्सा के वारे में जाना अब हमारा कर्तब्य है कि हम अपने सभी जनजन को, हभी अपने भाईयों को, सभी भारतियों को सोदेशी चिकिस्सा के वारे में बताएं और देश की सेवा करें करके हमारे इस नंबर पर संपर कर सकते हैं 982520113 982520113